हेलो एवरीवन आज हम lecture number two class eleventh की स्टैटिस्टिक्स में आ गए हैं, जहाँ पे हम प्रीवियस क्लास पे लेक्चर नंबर वन पे हम ए ग्रेटर देन बी से ये वाला, ये सब कुछ पढ़ चुके थे। और इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था फिफ्थ ये वाला और सिक्स्थ ये वाला। इन दोनों में क्या क्या बता रहा है कि ए आई अगर ग्रेटर देन ज़ीरो बी आई अगर ग्रेटर देन ज़ीरो और A I is greater than B I हर एक पर्टिकुलर टर्म के लिए तो अगर इसका एडिशन करें तो बी पर्टिकुलर बी वाला सेट का एडिशन से ए वाला सेट का एडिशन ज़्यादा होगा और अगर ए वाला सेट का मल्टीप्लिकेशन करें तो बी वाला सेट से वो ज़्यादा होगा। अगर मैं सिक्स वाला की बात करूँ तो mod A is greater than और इक्वल टू ए और ये होता है, क्योंकि हर एक वैल्यू के लिए पर्टिकुलर उसका mod value particular individual value से ज़्यादा या इक्वल होता है। सेम तरीके से अगर दो अलग अलग पर्टिकुलर क्वांटिटी है, दोनों का अगर एडिशन करें तो उसका मॉड इंडिविजुअल मॉड वैल्यू का जो एडिशन है उससे वो हमेशा छोटा होता है, ठीक है? तो ये दो जो चीज़ है, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और साथ ही साथ कुछ बेसिक प्रोपोर्शनेशंस भी यहाँ पे हम किए थे और साथ ही साथ हम कुछ इसके मतलब इसको कैसे हम कर सकते हैं, किसको, इसको कैसे हम सेटिस्फाई कर सकते हैं, कुछ वैल्यूज़ लेके तो वो वैल्यू लेके भी हम चेक किए थे पिछली बार। और इस लेक्चर में हम उसके बाद जाने वाले हैं और कुछ और ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसको हम देखने वाले हैं। और मैं एक इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि जो भी स्टैटिस्टिक्स का अभी लेक्चर होने वाला है वो ज़्यादा बड़ा नहीं होने वाला है, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी पे आने वाला है, ताकि आपको मैं भी बहुत जल्दी जल्दी वीडियो अपलोड कर पाऊँ और आप भी बहुत स्मॉल टाइम पे और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी पे वीडियोस आपको मिल पाए और आप उसको बढ़िया तरीके से तैयार कर पाओ। और ये जो वीडियो है इसमें जो भी बोर्ड वर्क किया जा रहा है उसको ज़रूर से नोट कीजिएगा ताकि आप उसको future revision resource as a revision resource use कर पाओ, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं अभी नेक्स्ट हमारे जो भी चीज़ें हैं वो हम देखने वाले हैं, ठीक है? चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो यहाँ पे जो फर्स्ट चीज़ आता है वो है द स्क्वायर ऑफ, लिखिएगा यहाँ से, the square of any real number. मैं थोड़ा सा धीमे धीमे पढ़ाऊँगा क्योंकि ये एक डिटेल्ड कोर्स चल रहा है, तो डेफिनेटली इसमें मैं धीमे धीमे ही कराऊंगा। नॉन नेगेटिव क्या लिखा गया है? The square of any real number is non negative. मतलब अगर कोई भी एक रियल नंबर होगा और उसका अगर आप स्क्वायर करोगे तो हमेशा वो क्या होगा, नॉन नेगेटिव होगा। मतलब जैसे यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, हेंस क्या होगा, ए जैसे दो क्वांटिटी अगर ए और बी है तो डेफिनेटली अगर आप ए माइनस बी का होल स्क्वायर करोगे तो मतलब ए माइनस बी एक रियल नंबर है, और ए माइनस बी का अगर स्क्वायर करोगे तो square of any real number हो गया और हमेशा क्या होगा? पॉजिटिव होगा। सॉरी नॉन नेगेटिव होगा। ठीक है, अब यहाँ पे दो चीज़ है, एक है पॉजिटिव और एक है नॉन नेगेटिव दो अलग अलग चीज़ है। अगर आप पॉजिटिव की बात करोगे तो पॉजिटिव हमेशा ग्रेटर देन ज़ीरो को बताया जाता है। और अगर आप नॉन नेगेटिव की बात करो तो वो ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो को डिनोट करता है। तो दो अलग अलग चीज़ें हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद ये हम यहाँ पे पहुँच गए तो यहाँ पे हमें ये मिला। अब यह इसको हम अगर तोड़ेंगे तो क्या आएगा? ए स्क्वायर, ठीक है, A square minus two A B plus B square is greater than और इक्वल टू ज़ीरो। इससे आता है A square plus B square is greater than और इक्वल टू क्या आएगा? आ, आपका टू ए बी, ठीक है। तो ये एक नंबर आ गया। तो ये एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक रिलेशन है, इसको आप देख सकते हो। अच्छा तो यहाँ पे एक्चुअली ये क्या होता है, एक्चुअली यहाँ पे आप लिख सकते हो actually actually A square plus B square is greater than two mod of A B होता है, ठीक है। अब ये क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप मॉड वैल्यू लोगे तभी ये होगा, ठीक है। मतलब अगर आप एक का दो दो अलग अलग क्वांटिटी है मान लो, दोनों का अलग अलग आप साइन अगर लोगे तो अलग अलग साइन के लिए वो नेगेटिव आ जाएगा, नेगेटिव से हमेशा वो पॉजिटिव होगा। अब यहाँ पे अगर आप ये पर्टिकुलर करोगे तो ये होता है एक्चुअली, ये बताया जाता है। तो अगर आप मॉड वैल्यू अगर यहाँ पे आप नेक्स्ट देखोगे तो A square plus B square is equals to half of, आप क्या लिख सकते हो, देखो हाफ इंटू टू करो A square plus B square, ठीक है। फिर इसको साफ तरीके से लिखता हूँ, half into two A square plus B square. तो अब ये टू अंदर ले आओ तो half two A square plus two B square ये आ गया, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, हाफ ए, इसको आप क्या लिख सकते हो, ध्यान से देखिएगा, ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर, ताकि इधर से माइनस टू ए बी आएगा, इधर से प्लस टू ए बी आएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, और इधर से A square plus B square आएगा, इधर से A square plus B square आएगा, तो दोनों मिला के two times of A square plus B square आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ से आपको क्या मिलता है, यहाँ पे हम लिखते हैं तो यहाँ से मिलता है A square plus B square, इधर था A square plus B square, तो A square plus B square is greater than और equal to half into A plus B का स्क्वायर।
अब ये क्यों, देखिए ध्यान से, ए माइनस बी का whole square is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, मतलब ये वाला जो चीज़ है ये ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो, और ये तो हमेशा ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, ये तो ज़ीरो हो ही नहीं सकता। हाँ ज़ीरो हो सकता है, ए इज, अगर A equal to B, A equal to minus B हो गया तब ये हो सकता है, लेकिन ये भी मतलब ये ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो ही है, ठीक है, ये हमेशा greater than equal to zero ये भी। अब इसको हम क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि इसको हम इंटैक्ट रख रहे हैं, इसको हम ओमिट कर रहे हैं, तो इसको ओमिट करना इस इक्वल टू क्या कर, कर सकते हैं हम यहाँ पे, मतलब इसको ओमिट करने के लिए पर्टिकुलर ये जो टर्म है इसको ओमिट करने के लिए, और इक्वल टू यहाँ पे साइन है तो इसको क्या करना है, हमें चेंज करना है एक इनइक्वालिटी साइन से। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको बता सकते हैं कि ऑलरेडी हमें मिल चुका है ए माइनस बी का whole square is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, मतलब ये एक नॉन नेगेटिव टर्म है, तो non negative term plus something is equal to this. तो मतलब इस पर्टिकुलर जो भी क्वांटिटी है इसको अगर इस हमेशा हम बोल सकते हैं इस इससे क्या है, बड़ा है, मतलब इसको आप ऐसे समझ सकते हो। मैं यहाँ पे सम, समझाने की कोशिश करता हूँ, ये वाला जो चीज़ है इसको मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए कोई भी इस ये टर्म मान लो ए है, ठीक है, और ये जो चीज़ है यहाँ पे आप देख सकते हो हाफ को लेने की ज़रूरत नहीं है, मतलब इसको हम हाफ को इधर ऐसे भी लिख सकते हैं ना, हाफ ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ये वाला जो चीज़ है इसको हम बी ले लेते हैं और ये वाला चीज़ को सी ले लेते हैं। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, A equal to B plus C, ऐसा ही था, A equal to B plus C, ठीक है, ऐसा ही था। तो A equal to B plus C था, A equal to B plus C को यहाँ पे हम लिख लिया। तो अब देखिए ध्यान से, अगर एक क्वांटिटी को कोई दूसरे क्वांटिटी के इक्वल करना है तो दूसरे क्वांटिटी के साथ कुछ जोड़ना पड़ रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है पर्टिकुलर ये दो क्वांटिटी में ए ज़्यादा है बी से, इक्वल भी हो सकता है, ठीक है। अब इक्वलिटी साइन कब हो रहा है, जब सी इक्वल टू ज़ीरो है, ठीक है, ये तो हमें समझ में आ रहा है। लेकिन ध्यान से सुनिएगा, एक और बार मैं बता रहा हूँ, कोई भी एक क्वांटिटी को दूसरे क्वांटिटी से अगर इक्वल करना है, यहाँ पे इक्वालिटी साइन यूज़ करना है, तब दूसरे क्वांटिटी के साथ कुछ जोड़ना पड़ रहा है, कुछ एडिशन करना पड़ रहा है। इसका मतलब क्या है, पर्टिकुलर जो फर्स्ट क्वांटिटी था वो सेकंड क्वांटिटी से ज़्यादा है या इक्वल है, इक्वालिटी साइन भी आ सकता है जब सी इक्वल टू ज़ीरो हो जाए, ठीक है। तो इसका मतलब ही क्या है, ए क्वांटिटी क्या था, A square plus B square था, यहाँ पे आप देखिए, ठीक है, ए इक्वल टू क्या था, A square plus B square था, और जो बी क्वांटिटी था, बी क्वांटिटी था half into A square plus B, A plus B का होल स्क्वायर था यहाँ पे। तो मतलब क्या आ गया, A quantity is greater than और इक्वल टू बी क्वांटिटी, ठीक है। तो हम ये लिख सकते हैं। तो मैं डिटेल में समझा दिया कि कैसे हम इसको यहाँ से ये स्टेप ले आए, यहाँ से पर्टिकुलर ये स्टेप को कैसे किया, ठीक है। तो इसको मैं मिटा देता हूँ।
अच्छा तो ये समझाने की पूरा मेरा कोशिश था ताकि कैसे इस पर्टिकुलर टर्म पर्टिकुलर स्टेप से ये स्टेप आया कि कौन सा स्टेप आया A square plus B square is greater than और equal to half into A plus B का होल स्क्वायर ठीक है? अच्छा उसके बाद क्या होगा? उसके बाद यहाँ पे ये एक पर्टिकुलर अप्रोच बन गया कि ऐसे हम कर सकते हैं, ठीक है? ये पर्टिकुलर एक अप्रोच बन गया, एक डेरिवेशन टाइप आप इसको देख सकते हो, ठीक है? अच्छा दूसरो दूसरा जो चीज़ है यहाँ पे मैं बताता हूँ कि जो फोर ए बी है, फोर ए बी इसको हम लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, एक मिनट, ए प्लस बी का whole square minus of A minus B का होल स्क्वायर। इसका मतलब क्या होगा, देखो यहाँ से A square plus B square minus A square minus B square cancel out हो जाएगा, इधर से टू ए बी आएगा, इधर से minus of minus two A B आएगा, तो two A B minus of minus two A B मतलब प्लस टू ए बी, तो माइनस तो two A B plus two A B equal to क्या हो गया, फोर ए बी। तो हम इसको पर्टिकुलर ऐसे लिख सकते हैं। अब ध्यान से देखिएगा कि इसको हम कैसे लिख सकते हैं, A B is equals to A plus B का whole square minus A minus B का whole square divided by four. अब ये फोर इधर दे देते हैं, इधर दे देते हैं, तो ए प्लस बी का whole square by four minus A minus B का होल स्क्वायर बाई फोर, ठीक है। तो इधर हम इसको कैसे लिख सकते हैं, देखिए A plus B by two का whole square minus A minus B by two का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हम लिख लिए ए प्लस बी का whole square, A plus B by two का whole square minus A minus B by two का होल स्क्वायर। अब ध्यान से देखिएगा, हम इसको मिटा देते हैं, ठीक है, इसको मिटा देते हैं और आपको बताते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, इधर से हम इधर दिखा रहे हैं, तो हमें क्या पता चला कि four A B is equals to this, ठीक है, फोर ए बी इधर से देखिएगा, four A B equal to A plus B by two का whole square minus A minus B by two का होल स्क्वायर, ये मिला हमें। अच्छा, अब ध्यान से देखिएगा कि यहाँ यहाँ पे लिखिएगा hence if A plus B that is the sum of two positive quantities be given, then uh, their product AB, ठीक है, is maximum when, ठीक है, a minus b का बाई टू का whole square is maximum, sorry is minimum, मैं समझा रहा हूँ इसको पर्टिकुलर आप लिख लीजिए पहले। दैट इज़ अच्छा ये मैं बाद में बताता हूँ। देखिए ध्यान से कि ये क्या बताया था। ये क्या बताया गया है? बोल रहा है कि hence if a plus b that is the sum of two positive quantities be given their product A B be given comma दे सकते हैं यहाँ पे their product A B is maximum when a minus b by two whole square is minimum मतलब मतलब क्या? देखिए ध्यान से इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन को देखिए। Four a b is equals to a plus b by two का whole square minus a minus b by two का होल स्क्वायर अब ध्यान से देखिएगा अच्छा यहाँ पे फोर ए बी नहीं, सिर्फ़ ए बी होगा ना, यहाँ पे सिर्फ़ ए बी ए बी यहाँ पे था ना तो ए बी तो ए बी था यहाँ पे। अब ए बी जो क्वांटिटी है, यहाँ पे इस पर्टिकुलर क्वांटिटी के बारे में बता रहा है कि इस ए बी क्वांटिटी कब मैक्सिमम होगा, ठीक है। इस ए बी क्वांटिटी कब मैक्सिमम होगा, इसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए ए बी क्वांटिटी कब मैक्सिमम हो सकता है? अगर इस क्वांटिटी की अगर आप बात करोगे पर्टिकुलर इस क्वांटिटी का तो ये क्वांटिटी क्या है? पॉजिटिव क्वांटिटी है। तो ये पॉजिटिव क्वांटिटी से कुछ पॉजिटिव क्वांटिटी माइनस किया जा रहा है मतलब सब्ट्रैक्ट किया जा रहा है। और पर्टिकुलर जो सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो आंसर आ रहा है, वो क्वांटिटी क्या है? ए बी क्वांटिटी है। इसका मतलब अगर हमें मैक्सिमाइज करना है ए बी क्वांटिटी को, तब हमें मिनिमाइज करना पड़ेगा इस क्वांटिटी को, क्योंकि ये क्वांटिटी पर्टिकुलर एक पॉजिटिव क्वांटिटी से माइनस करने के बाद जो क्वांटिटी आ रहा है, वो क्वांटिटी है ए बी तो अगर ए बी क्वांटिटी को हमें मैक्सिमाइज करना है तो मतलब a minus b by two का होल स्क्वायर जो ये क्वांटिटी है, इसको मिनिमाइज करना है। और इसको मिनिमाइज हम सबसे कम कब कर सकते हैं? जब ये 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 क्या है? ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है क्योंकि इसका होल स्क्वायर है। मैं अभी डिस्कस किया कि the square of any real number is non negative तो मतलब ये क्वांटिटी तो नेगेटिव नहीं होगा ना। नॉन नेगेटिव होगा। अब नॉन नेगेटिव होने के मतलब क्या है? एक होना ज़ीरो और एक हो रहा है पॉजिटिव तो हमें तो मिनिमाइज करना है तो मिनिमाइज मतलब सबसे कम वैल्यू लेना है ज़ीरो लेना है। तो अगर ज़ीरो लेना है पर्टिकुलर यहाँ पे हम लिख सकते हैं a minus b by two whole square is equals to zero particular इस कंडीशन के लिए ए बी मैक्सिमाइज होगा। ठीक है? पर्टिकुलर इस क्वांटिटी के लिए सॉरी इस कंडीशन के लिए ए बी क्या होगा? मैक्सिमाइज होगा। तो यहाँ से हमें क्या मिल रहा है? A minus b by two by two तो फोर हो जाता है four into zero zero is equals to zero मतलब a is equals to b a equal to b particular a equal to b इस कंडीशन के लिए, इस कंडीशन के लिए ए बी मैक्सिमाइज होगा। ठीक है? ये हमें पता चला। ठीक है? अच्छा। एक और चीज़ है, उसको भी मैं बता देता हूँ। उसके बाद पर्टिकुलर इस पोर्शन ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद ए एम जी एम आएगा। तो मैं उसको भी बता देता हूँ यहाँ पे।
तो ध्यान से देखिएगा। एक और चीज़ है, अगेन लिखिएगा साथ ही साथ, अगेन ए प्लस बी का whole square is equals to हम क्या लिख सकते हैं, four A B plus A minus B का होल स्क्वायर। यहाँ से माइनस टू ए बी आएगा, प्लस फोर ए बी हो गया प्लस टू ए बी, और A square plus B square already था तो यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर आएगा, ठीक है। इफ यहाँ पे लिखिएगा, if A B that is the product of two positive quantities be given there, be given के बाद कॉमा दे सकते हैं, there sum A plus B is least, least मतलब मिनिमम, व्हेन कब होगा, ध्यान से देखिएगा, ये क्या बता रहा है, ए बी एक product of two positive quantities है, मतलब ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है। अब पर्टिकुलर इस क्वांटिटी का मतलब क्या है, पर्टिकुलर एक quantity positive quantity plus something non negative quantity. तो हमें अगर ये लिस्ट करना है, अब ये लिस्ट क्यों करना है, ये तो मैक्सिमाइज भी हो सकता था, नहीं, कब मैक्सिमाइज होगा, जब पर्टिकुलर एक पॉजिटिव क्वांटिटी से कुछ सब्ट्रैक्ट किया जाएगा। और कब लिस्ट होगा, जब कोई एक पॉजिटिव क्वांटिटी के साथ कुछ नॉन नेगेटिव क्वांटिटी ऐड किया जाएगा। यहाँ पे देखिए ऐड किया जा रहा है, तो ऐड किया जा रहा है मतलब ये बढ़ता ही चला जाएगा, पर्टिकुलर ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो क्वांटिटी है, A plus B whole square भी बोल सकते हो, उसका रूट लेके ये पर्टिकुलर क्वांटिटी भी बोल सकते हो। तो ये क्वांटिटी धीरे धीरे बढ़ता ही चला जाएगा क्योंकि यहाँ पे एडिशन हो रहा है। तो हमें लिस्ट करना है, लिस्ट का कंडीशन निकाल सकते हैं कब, जब ये क्वांटिटी ज़ीरो होगा तब पर्टिकुलर इस क्वांटिटी के साथ ये क्वांटिटी सबसे मतलब ए प्लस बी जो क्वांटिटी है वो लिस्ट होगा, ठीक है, क्योंकि तब ये क्वांटिटी कुछ मतलब फोर ए बी पर्टिकुलर एक पॉजिटिव क्वांटिटी के साथ कुछ ऐड ही नहीं किया जा रहा है, तो तभी सबसे कम वैल्यू आएगा इस ए प्लस बी क्वांटिटी का, ठीक है। तो मतलब ए प्लस बी तब क्या होगा, लिस्ट होगा when A minus B whole square is zero, मतलब ए इक्वल टू बी होगा। तो जब ए इक्वल टू बी होगा तब ही ए प्लस बी का होल स्क्वायर, या आप बोल सकते हो ए प्लस बी जो क्वांटिटी है वो लिस्ट, उसका लिस्ट वैल्यू आएगा, ठीक है। तो ये मिनिमम होगा कब, when A equal to B, तो ये कंडीशन पे क्या होगा, particular A plus B minimum होगा, ठीक है। तो ये एक स्मॉल कुछ मतलब इम्प्लीमेंटेशन था, कुछ बेसिक, एक बेसिक बातें का, जो बेसिक बात मैं पहले ही लिख दिया था, मैं फिर से लिख रहा हूँ कि the square of any real number is non negative. तो ये जो बात है इस पर्टिकुलर के ऊपर हम थोड़ा सा इम्प्लीमेंट किया और थोड़ा सा डेरिवेशन कुछ किए और कुछ कंडीशन निकाले। तो ये जो नॉन नेगेटिव क्वांटिटी मतलब क्या होता है और पॉजिटिव क्वांटिटी मतलब क्या होता है उसके बारे में मैं बताया, वो भी ध्यान से आप नोट कर लीजिएगा और उसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। नेक्स्ट वीडियो में हम ए एम जी एम और एच एम स्टार्ट करने वाले हैं। Thank you.